हेलो फ्रेंज, आज हम बात करेंगे म्यूजियम अत्वा संग्राले के बारे में आपने म्यूजियम ये संग्राले तो अवस्ते ही देखा होगा और वहाँ विचित्र अद्भुत वस्तुओं को देखकर असर चकित भी हुए होंगे लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसकी सुरुवात कैसे हुई म्यूजियम सब्द की उत्पत्ती ग्रीक भासा के माउजियन सब्द से हुई है जिसका अर्थ है एक कांत में अध्यन करने का मंदिर विश्व का पहला म्यूजियम अलेक्जेंडिया में इस्ति थे जो की इसा से तीन सताब्दी पहले बनाया गया था इसमें सोधकर्ताओं को ज्यान देने वाली संसार की अनेक वस्तूओं का संग्रह किया गया था इसके बाद ऐसे म्यूजियम की अस्थापना हुई जिसमें अनेक प्रकार के यंत जानवरों की खाले, हाथी दात, आदी रखे जाते थे उन्निस्वी सताब्दी में राजा महराजाओं ने म्यूजियम की अस्थापना में बहुत सहयो किया इन मेवे देश, विदेश की विचित्र वस्तूओं का संग्रह करते थे हाला कि ये म्यूजियम केवल राज परिवार और उनके सगे समंधियों के लिए ही थे उसमें साधारण व्यक्ति को जाने की अनुमती नहीं थी कुछ समय बाद फ्रांस की क्रांती हुई जिसके बाद म्यूजियम आम लोगों के लिए खोल दिया गया इसके बाद इसके लिए अच्छे बड़े भवनों का निर्माड किया जाने लगा 1830 में जर्मनी के बरलिन सहर में फाल्टेस म्यूजियम का निर्माड किया गया आधुनिक धंका सबसे पूराना संग्राले आक्स फोड में है जिसका निर्माड संचोरस अव उनासी में हुआ था 1874 में अस्थापित अमेरिकन म्यूजियम अफ नेचुरल हिस्ट्री का सबसे बड़ा म्यूजियम होने का दर्जा प्राप्त है आज म्यूजियम में विज्ञान, कला, इतिहास, पुरा तत्व, जोतिस, विज्ञान, आदी, समस्त विद्याव की वस्तुए देख सकते हैं आईए जानते हैं अजीबो गरीब संग्राले के बारे में जर्मनी के एक नगर में इस्थित एक संग्राले में प्राचीन काल की रोटी भी सुरक्षित रखी हुई हैं इस संग्राले में समय समय पर खाई जाने वाली रोटी तथा उसे तैयार करने का तरीका वो अन्य विवरण भी दिया गया हैं काहिरा की एक संग्राले में चार हजार वर्ष पूर गेहुं की रोटी रखी गई हैं चातो वा टोपियो का संग्राले जर्मनी के स्टार्ट गाड नगर में एक ऐसा संग्राले है जिसमें चातो के सैक्रे नमूने रखे गए हैं जहां धूप वा वर्षा से बचने के लिए उपयोग में लाई जाने वाले प्राचिन्तम चातों से लेकर आधूनिक ढंग वो आपकर्षक चाते भी रखे गए हैं कुछ ऐसे चाते भी हैं जिने आसानी से बंद करके अपनी जेव में रखा जा सकता है जर्मनी के हेंबर्ग में टोप यू का शंग्राले हैं जहां प्राचीन युग में उपियोग किये जाने वाले घास के टोप से लेकर नए जमाने के फैसंदार नए से नए टोप यहां देखे जा सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को सच्क्राइब जरूर कर ले ताकि हमारी अगली आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचें